हेई गाईज वेलकम डू अभी निया आट व्लोक्स आज हम लोग बात करने वाले हैं और नियो टॉटा फॉर्चुने ट्वेंट के अंदर अन्वील हो चुकी है टोटल यह टू ट्रिम्स के अंदर लॉंच हुई है स्टान्डर एंड लेजन्डर अभी जो आप वेरेंट देखरे हैं स्टान्डर वेरेंट के अपकी आपको दिखा रहा हूं यह थाईलइंड के ही ढेलिशिस पर कैप्चर हुई है और इसको आप देखकर कहा है कि यह वाला जो वेरेंट है एक्सेक्ला के इंदर भी आने वाला वो काफी जादा स्लीकर कर दिया गया है और उसके अंदर आपको LED प्रोजेक्टर हेड्लाम्प मिलते हैं और फ्लोटिंग आपको LED DRL भी देखने के लिए मिल जाती है वहीं जो इसकी ग्रिल है अपर उसको काफी जादा ब्रॉड कर दिया गया और उसके अंदर match sort of design का लुक यहां पर दिया गया और एक बोल्ट टॉटा का लोगो भी उसके अंदर engraved किया गया वहीं जो chrome element का work है वो आपको पहले जैसा ही देखने के लिए मिल जाएगा बट जो इसका bumper है वो revise कर दिया गया और पहले से जादा आपको sportier भी देखने के लिए मिल रहा है अंडरनीथ आपको मिल जाते हैं इसके अंदर LED fog lamps और उसके नीचे chin के पास ही आपको इसके अंदर जो placing है वो इसके indicator के placing मिल जाएगी जो की एक LED strip की तरह आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे है वहीं आपको underneath ही silver color में आपको skid plate देखने के लिए मिल जाती है जो car को sportier look दे देती है Dimension wise इसके अंदर कोई भी changes नहीं किये गए है इंडिया के अंदर आपको early 2021 में देखने के लिए मिल जाएगी वहीं अगर मैं बात करूँ सके side look की तो side look में as such कोई भी changes नहीं किये गए है Standard variant में वहीं आपको same जो silver in finish में इसके side footrest मिलते हैं और B और C player आपको matte in finish में मिलता है बट जो एक change किया गया है वो इसके alloy wheels में किया गया है यहां पर आपको new pattern of alloy wheels silver in finish में मिलता है जो कि 18 inches का alloy wheel है Car के length width height सब कुछ same है उसके अंदर overall कोई भी changes नहीं किये गए है बट अगर मैं बात कर उसके back look की तो back look की जो आप अभी images देख रहे है वहां पर कुछ minor tweets किये गए है इसके LED tail lamps में जो LED tail lamps का layout है वो exactly same है बट जो उसके अंदर जो LED light है जो glow होती है उसका जो sort of design है वो आपको थोड़ा सा change देखने के लिए मिल रहा है और उसके अंदर काफी जादा appealing look जब light glow होती है वो आ रहा है वहीं आपको जो LED lights को connect करते हुए chrome bar है वो same मिल रहा है और underneath जो bumper मिलता है वो भी आपको same देखने के लिए मिल जाता है वहीं आपको fox kit plate भी back side में available हो रही है और कोई भी as such changes आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे कुछ ऐसा look आता है जब LED टेल लाइट इसकी on हो जाती है आप मुझे comment करके सब्सक्राइब बताने कि आपको इसकी LED lights का look overall कैसा लग रहा है बूट open करने के बाद कुछ इतना space यहां पर बजता है जो dimension wise और इसका boot space है वो कुछ भी unveil नहीं हुआ है वहाई में जो middle row है उसकी जो seat है उसको one touch आप down भी कर सकते हैं और अगर मैं इसके interior के बात करूँ तो कुछ इस तरह के का आपको interior देखने के लिए मिलता है एट इंचिस के आपको infotainment display मिलती है जो support करती है सिर्फ apple carplay automatic air conditioner इसके अंदर मिलता है और यहां पर आप देख सकते हैं तो इसका steering wheel है उसको थोड़ा सा design चेंज किया गया है instrument cluster जो है उसका भी जो layout है वो आपको थोड़ा सा change मिल रहा है graphics इसके अंदर अब engraved कर दिए गए है cruise control आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाता है और अभी मैं आपको इसका जो instrument cluster का look है वो मैं आपको एक और next images में ज़रू दिखा जाता हूं कि कैसा इसका look आ रहा है steering wheel भी मैं आपको दिखाता हूं कुछ इस तरीके steering wheel है और यहां पर आपको paddle shifters भी add-on मिल जा रहे है जो की car को एक और बिजादा sportier feel करा जेते हैं और अभी मैं आपको इसकी cabin की भी images दिखाता हूं कुछ इस तरीके से आपको cabin भी इसका देखने के लिए मिल रहा है जो कुछ इस तरीके images के background की जो की one touchdown के साथ आपको available मिल जाती है यह थी कुछ dealership images of Toyota Fortuner facelift 2020 आपको वीडियो कैसे लेगे मुझे comment करके बताना बाकी वीडियो को ज़र लाइक कर देना चैनल पर नहीं तो चैनल को subscribe कर लेना मिलते नेक्स वीडियो में till then take care bye bye